दोस्तो इस समय हूं मैं ललतारा फुल पर और आप सो से पहले मागंगा दर्सन करें जै मागंगे हरहरे गंगे गंगा मिया की जै तो दोस्तों आप दे सकते हैं ललतारा फुल का काफी पुपसुरा द्रिश्या मागंगा की निर्मल धारा बैती हुई और आप देखिए ये फुल तो दोस्तों मैं आज आपको दिखाऊंगा हरिद्वार में कल स्थापित कर दिया गया है सबसे लंबा तिर्सूल और वो भी हरिद्वार की पैशान बनेगी ये देखिए आप और दोस्तों ये सुब़े सुब़े का द्रिश्या है अगर आप हरिद्वार की तरफ आना चाते हैं तो आप इस पुल के रास्ते आ सकते हैं इसका नाम है ललतारो पुल और सामने बिर्ला घाट भी है तो बिर्ला घाट के नाम से भी जाना जाता है तो दोस्तों आपको ले चलता हूँ मैं आगे तो दोस्तों बात करें तिर्सूल की तो यहाँ पे सबसे लंबा तिर्सूल इस्थापित कर दिया गया है 141 फिट लंबा तिर्सूल और दोस्तों अगर आपने देरदुन से हरिद्वार के भी सबर किया होगा तो आपने देखा होगा सिवजी की सबसे बड़ी पर्थिमा हाईवे के जश्ट बगल पर है विवे कानन पार्क पर तो दोस्तों मैं आज आपको दिखाऊंगा उतनी ही लंबाई में यहाँ पर तिरसूल इस्थाफित कर दिया गया है इसकी लंबाई है 141 फिट अगर आपको दिखाई दे रही होगी देखे आप तो मैं आपको दिखाता हूँ ले चलता हूँ आगे और दोस्तो दो-चार दिन से वीडियो नहीं आये उसके लिए सौरी क्योंकि मुझे काम पड़ गया था जिसका रण मैं वीडियो नहीं बना पाया तो मैं आज आपको यह दिखाऊंगा हर दुआर का सबसे लंबा तिर्सूल और हम पहुँची गए है और दोस्तो यह पुल के यह पुल खतम होता है तो सामने ही आप दिर्सूल देख सकते हैं और उसके बाद मैं ले चलूँगा आपको हर की पॉड़ी और दिखाऊंगा हर के पॉड़ी का आज का ताजा दिर्श्या दोस्तो अगर आप आ रहे हैं हरित्वार तो मैंने आपको बता दिया है अपनी पिछली वीडियो में तीन-चार दिन पहले की वीडियो में कि आपको गबराने कोई दिखात नहीं है आप आ सकते हैं आपको सिरब अपने पास एक मुबाइल नंबर एक आदरकाल रखना है अगर चेकिंग होगी तो आपको आप दिखा सकते हैं बाकी ऐसी गबराने माली कोई बात नहीं है आप आ सकते हैं महा गंगा मैं श्रान कर सकते हैं और यह देखे आप यह गंगा जी मैं नारियल पकड़ता है यह देखे छोड़ छोड़े बच्चे और हम पहुँच चुके हैं यह देखे आप दोस्तों आप कितना लंबा थिर्सूल है और मैं आपको दिखाता हूँ यह देखिए यह पुल है और पुल समाप्त होता है यहाँ पे और यहाँ पे देख सकते हैं आप और मैं आपको दिखाता हूँ यह देखिए आप और डमरू भी बनाया हुआ है काफी उच्चा तिर्सूल है और काफी खुपतुरत है और आकासन का केंद्र भी है और नैशनल हाइवे से आपको दिखाई देगा फलाइवोबर से आपको दिखाई देगा यह देखिए आप इतना हिस्सा आप नैशनल हाइवे से देख सकते हैं अगर आप हरिद्वार से रूड की जाएंगे तो आप देख सकते हैं तो दोस्तों लेचलता हूँ मैं आपको आप हरकी पॉड़ी पर और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप लाइक करें, शियर करें और कमेंट करें मैं पहुंच चुका हूँ सुबास गाट पर और सुबास गाट का आप दिरिश्या देख सकते हैं काफे सारे तीर थीयात्री और सरदालू पहुंचे हूए हैं और यहां पर बोजन करवा रहे हैं और आपको लेचलता हूँ मैं हरकी पॉड़ी पर और दिखते हैं आज हरके पाड़ी पर कितने सर्दालो पहुचे हुए हैं तो दोस्तों आप दिख सकते हैं सुभास घाठ पर काफे सारे सर्दालो दिखाई दे रहे हैं और आपको लिए चलता हूँ मैं हरके पाड़ी पर और दोस्तों मैं पहुंच चुका हूँ नाई घाट पर और दिखाता हूँ मैं आपको नाई घाट का दिरिश्या देखिए आप और इस पुल से भी काभी सारे सरदालू आ रहे हैं दोस्तों मैं पहुंच चुका हूँ नाई घाट पर और नाई घाट पर देखिए आप काफी सारे सरदालू है और यहां पर यह दुकान भी लग चुकी है अब पहले नहीं थी देखिए आप इस तरह काभी भीड़ है आज और नाई घाट पर भी काभी सारे सरदालू हैं और आपको ले चलता हूँ आगे यह देख सकता है आप मागंगा के निर्मल धारा बैते हुए तो आप देख सकता है बरमकोन गातिरिश्या देखिए आप जल बार चुका है आप देख सकते हैं मंदिर पर इस समय थोड़ा जल कम है क्योंकि रात को जल छोड़ा जाता है तो जल इतना पहुंच जाता है जहां पर आप देख सकते हैं निसान जल इतना था इस समय सुबह के टैप पे थोड़ा कम हो जाता है क्योंकि हर दिन छोड़ा जाता है जल गंगा आर्थ के बाद जल छोड़ा जाता है और देखे आप ब्रमकुन के तरफ काफी सारे सरदालू है और आपको ले चलता हूँ मैं आगे माईला घाट पर यह वाला घाट पुरा बढ़ा हुआ है यात्रियों से और दोस्तों मैं पहुँच चुका हूँ माईला घाट पर पर माईला घाट का आपको दिरीशे दिखाता हूँ मैं तो इस घाट पर भी काफी सारे सरदालू है और इस तरह बात करें तो देखिए आप मैं लगाट पर भी है आज और जल एक दम साप और स्वाच है पर जल ठंडा है काफी तो दोस्तों यह है आज का ताजा द्रिश्या हर के पौड़ी हरी दुआर का यह देखिए और दोस्तों इस समय धूप नहीं है तो ठंड काफी है आप देख सकते हैं पोरा लगा हुआ है चारो तरफ और दोस्तों अगर आप कुछ पूशना चाहते हैं तो पूश सकते हैं मुझे कमेंट कर सकते हैं तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जैमा गंगे हरहर गंगे गंगा मैया की जै और जता है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो खाया।